असलाम लेकुम वराख्मत अल्लाह वराकातो हूँ मैं दिखाता हूँ आपको यह इतनी गाड़ी जो तैयारी करनी है फिटनेस ट्रेस के लिए आप इस गाड़ी का अंदर बाहर से देखिए क्या इसको ज़रूत है फिटनेस के लिए इतनी सारे खर्चे करने की यह 2013 का मॉडिल है नावंबर का और इसकी बैठरीन कंडिशन सारी के सारी साफ सुथ्रीम और फिर हमने इसको दुरुआना एक दफाँ जादा मेंगी नहीं होती है गाड़ी है आपर तकरीवन साथ नाग तक ही मिल जाती है इसको चेक करने के लिए यह इसको नीचे से वाश करेंगे पहले इस निन को स्ट्रीम वाश यह देखिए थारोली चेक कर रहे देखें यह भी स्ट्रीम वाश नहीं है इस कंडिशन में इतनी वाश है किलीन है सब कुछ है और फिर इसको एक्स्ट्रा स्ट्रीम वाश करना है अब यह जो इंजल स्ट्रीम वाश हो चुका है एक एक चीज वाज़ा है इसको हम देख लेते हैं थारोली हम मुतमें होंगे तो इसको छोड़ेंगे क्योंकि इसको ठीक ठाक पेसे देना है सारी जगह से इस्ट्रीम वाश हो चुका है इंजन नीचे से भी रनिंग कंडिशन में दाके कहीं बदना हो जाए या कोई इसी और कंडिशन प्राप्लम ना हो यह देखिए क्या कंडिशन इसकी खुब्सूरत पस ग्लास यहां पे सिरफ साथ लाग तक में मिल जाती है दोज़ा तेरा का माडिल नवंबर का इंजन के नीचे प्रेट दुबारा लगाया कवर करेगा अब यह एंजन की कंडिशन बगर स्ट्रिम वाश किया अभी भी बहुत साफ है मागर फिर खर्चा दो करना है क्योंकि इनका फिटनेस स्रेटिफिट लेना है हर छे मैंने बाद यह खर्चा होता है हर छे मैंने बाद फिटनेस लेनी होती है यह पूरा का पूरा स्ट्रीम वाश हो चुका है इंजन उपर से नीचे से सामने से फिर भी यह घुझझगुस के सब जगा से और क्लीन कर रहा है है कहीं भी मत्टी का जारा ना बचे आब इसके आउट सैट से वाश होगी पानी मारा फिशेंपू मारते हैं इसके उपर शैनल मारते हैं थोड़ा सा इस स्पेशल किसमें शैनल होता है और इस स्पेशल वाश होती ही फिर यह मॉस्ट्रम टाइम हम गाड़ी के अंदर ही बेठ होते हैं कि गाड़ी मूफ करनी होती है और मैंने अबने चलो वीडियो बनाते हैं बहार आ जाएं ठीक ठाग टाइम लग जाते हैं दो घंटे तक लगेंगा इसके उपर तमाम किसम का वॉश करने में यह ट्रिम बॉश ड्राइए इसको ड्राइब इच्छी तरह करते हैं लेदर ड्राइए करते हैं ताकि निशान ना है गाड़ी के उपर अब यह पॉलिश मैंने स्पेशलिस पर कमानी थी ताकि एक्स्ट्रा शाइन करें जो फिटनिस पर जाए यह पालिश वाला अपनी आखिर तक मेहनद करेंगा इसके उपर यह देखिए यह पालिश वाला जहां जहां किलके स्क्रेश कोई नदर आने वाले है इस क्रेशर से जो यह बफ है उस बफ मेशीन से साफ कर रहा है यह देखिए सारा काम मुकमल हो रहा है इस तरह एक एक चीज़ पर पालिश अंदर से बाहर से क्लीन करके डेश बूर्ट क्लीन करना है कहीं भी मत्टी कर ज़रा नज़र मारा है सही तरह टाइम लेगाने फिर इसको फिटनेस पर लेकर जाएंगे थीक ठक मेहनती हैं नो नहीं अगले साल यानि के छे मेने तक कि मैं नावम्बर के बाद में इस काड़े को सेलाइब कर दूँगा और इसके जाधा स्याधा चार साड़े चार बहुत जाधा रहे चार मिलेंगे चार लाक मिलते हैं और यह है हमारा फूरी तैयारी और फिर मज़िद दिखाते हैं क्या कर्डिशन है अपना खायर लखेगा दूआ में याद रखेगा और शेयर लोको लाइक और सब्सक्राइब करें अब आम लेकुम और खुत अला